दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करेंगे बिहार कृषि विभाग में भर्ती आ चुकी है, जो कि बात करें तो बिहार ब्लॉक में बम्पर भर्ती का अपडेट आ चुका है, जिसमें बात करेंगे इंटर पास पे यह भर्ती है और इसमें आपको ये भी बताएंगे कि किस तरीके से आप सभी लोग अप्लाई कर पाएंगे, जिसमें बात करेंगे योग्यता के बारे में, चयन प्रक्रिया, उम्र सीमा और इसमें जो है जॉब आपको जो लगेगी बिहार के ब्लॉक या प्रखंड में आपको जॉब लगेगी। तो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन लेने के लिए दोस्तों आपसे एक ही रिक्वेस्ट है कि वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहिएगा, क्योंकि नीचे बार बार कमेंट करने से कुछ नहीं होगा, क्योंकि आपको वीडियो के माध्यम से कंप्लीट जानकारी बताया जाता है। तो जो भी जानकारी प्रोवाइड किया जाता है पहले उसको देखिए, समझिए, इसके बाद आप नीचे कमेंट कीजिए, आपको प्रॉपर हमारे तरफ से हेल्प किया जाएगा, क्योंकि आप सभी लोगों के हेल्प के लिए मैं कुछ भी कर सकता हूँ। तो आप लोगों से एक ही रिक्वेस्ट है कि वीडियो में लास्ट तक ध्यान से देखिए। यहाँ पे बात करेंगे दरअसल दो तरह के वैकेंसी के बारे में। एक तो यहाँ पे कृषि विभाग के अंतर्गत जो आया हुआ है पंद्रह सौ पदों पर नियुक्ति के बारे में, उसके बारे में, और दूसरा जो है आपको वैकेंसी के बारे में बताएंगे जिसका लास्ट डेट आपको बीस जनवरी बताया गया है। तो आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन इस वीडियो के माध्यम से देने वाले हैं। सो चलिए फ्रेंड्स वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे यहाँ पे जो कृषि विभाग के अंतर्गत बहाली आया हुआ है उसके बारे में। तो यहाँ पे दरअसल आप लोग देख सकते हैं कृषि विभाग के अंतर्गत पंद्रह सौ पदों पर नियुक्ति की तैयारी चल रही है। और दोस्तों अभी ही नहीं, क्योंकि ये पुराने साल में भी यानी दो हज़ार इक्कीस में भी ये पेपर के माध्यम से अपडेट आया हुआ था और इस नए साल में भी पेपर के माध्यम से ये अपडेट आ चुका है। जो कि बात करें तो अब यहाँ पे अपडेट जो कि आ चुका है तो इसकी बहाली भी आपको बहुत ही जल्द देखने को मिलेगी। जिसमें बात करें तो कौन कौन से वो पद पद जो कि रहने वाले हैं, तो सबसे पहले आठ सौ छप्पन प्रखंड कृषि पदाधिकारी की है, जिसमें तीन सौ चौवन कृषि समन्वयक की है, एक सौ इकतालीस रसायन विंग में सहायक की है और एक सौ नौ प्रक्षेत्र सहायक के पोस्ट है। वही बात करें तो चौदह पोस्ट सांख्यिकी समन्वयक की है, जिसमें और भी बहाली आई हुई है अपडेट जो आप यहाँ पे देख सकते हैं। राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के अंतर्गत इतने जो कि पोस्ट बताए गए हैं, आप लोग देख सकते हैं काफ़ी बड़ी मात्रा में भर्ती है। और इतना ही नहीं दोस्तों, स्वास्थ्य विभाग, वन विभाग, इस तरह के बहुत सारे विभाग है जिसमें बहाली का अपडेट आया हुआ है। जिसमें टोटल भर्ती के बारे में अगर बात करें तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं टू पॉइंट टू वन लाख से अधिक होगी नियुक्तियाँ और इसमें बहुत सारे जो विभाग है उसके अंतर्गत यहाँ पे बहाली का अपडेट है। सबसे ज़्यादा जो विभाग है उसमें पैंतालीस हज़ार प्राथमिक शिक्षक की है, जिसमें आप लोग को अगर बात किया जाए तो पुलिस विभाग में भी आपको नौ हज़ार सिपाही और बाईस सौ सोलह दरोगा के पोस्ट अभी भी खाली है। और एक अपडेट और आपको देना चाहेंगे तो बिहार जो बिहार में जो आपको बहाली देखने को मिल रही है तो कृषि राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के अंतर्गत जितने भी पोस्ट खाली है, आपको रिसेंट ही एक न्यूज प्रकाशित किया गया है, उसमें साफ क्लियर किया गया है कि आप सभी को कि राजस्व विभाग के अंतर्गत सभी बहाली पर जितने भी पोस्ट खाली है उसमें आपको बहाली ली जाएगी। और ये जो पोस्ट आया हुआ है आप लोग एक बार और देख लीजिए कि ये कृषि विभाग उद्यान निदेशालय बिहार सरकार की तरफ से जिला संसाधन सेवी के मनोनयन हेतु विज्ञापन। और ये जो बहाली नहीं है, ये एक योजना चलाई जा रही है जो आप लोग देख सकते हैं, प्रधानमंत्री सूक्ष्म खाद्य उद्योग उन्नयन योजना के अंतर्गत यहाँ पे 21 जिलों में रिक्ति पर रिक्त पदों पर जिला संसाधन सेवी का मनोनयन किया जाना है, जो कि यहाँ पे बताया गया। और इसके पिछले वीडियो में भी आप सभी को बताया था। और इसमें बात करें तो काफ़ी सारे लोगों का कमेंट आया है कि इसमें जो है योग्यता क्या रहेगा, तो मैंने आपको यहाँ पे क्लियर बताया था कि प्रथम में जो कि यहाँ पे बताया गया था कि योग्यता या अर्हता, उसके लिए खाद्य प्रौद्योगिकी या खाद्य अभियंत्रण में डिग्री या डिप्लोमा एवं संबंधित कार्य में कम से कम आपका एक वर्ष का कार्य अनुभव होना चाहिए। द्वितीय में जो बताया गया है कि खाद्य प्रौद्योगिकी या खाद्य अभियंत्रण में डिग्री या डिप्लोमा होना अनिवार्य है। तृतीय में बताया गया कृषि विज्ञान में डिग्री एवं खाद्य प्रसंस्करण के क्षेत्र में कम से कम एक वर्ष का कार्य अनुभव आपका होना चाहिए, जो कि यहाँ पे साफ क्लियर किया गया है। तो दोस्तों आपसे एक ही रिक्वेस्ट है कि वीडियो में लास्ट तक और ध्यान से देखते रहिए और आपको जो भी जानकारी मेरे द्वारा प्रोवाइड किए जाते हैं बिल्कुल कंप्लीट जानकारी प्रोवाइड किए जाते हैं, पूरी रिसर्च करने के बाद आपको वो जानकारी प्रोवाइड किए जाते हैं। और दोस्तों इतना ही नहीं, बहुत सारे लोग इसमें बोलते हैं कि यह फेक है, तो मैं आपको प्रूफ के साथ भी दिखाऊंगा कि ये वैकेंसी जो कि रियल है। आप लोग देख सकते हैं ये दरअसल वैकेंसी नहीं है, योजना है। मैं आपको फिर भी बता रहा हूँ कि ये एक योजना है जिसमें आप सभी को मैंने पिछले वीडियो में कंप्लीट जानकारी दिया था कि अप्लाई किस तरीके से करना है। वो वीडियो नहीं देखे हैं तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप लोग जाकर देख सकते हैं। और यहाँ पे बात करें तो जिला संसाधन सेवी का जो मुख्य कार्य होगा वो चार स्टेप में बताया गया है कि पहला स्टेप में जिला में व्यक्तिगत एवं समूह उद्यमियों की पहचान करना, दूसरा स्टेप में बताया गया कि एकल उद्योगों एवं समूहों के लिए डीपीआर तैयार करना, जो कि यहाँ पे बताया गया, और तीसरा बैंक से ऋण लेने में सहायता प्राप्त करना, और चौथा उन्हें एफएसएसएआई के खाद्य मानकों, उद्योग आधार, जीएसटी आदि आवश्यक पंजीकरण एवं लाइसेंस प्राप्त करने में सहयोग कर, करना, जो यहाँ पे बताया गया है। और इसमें जो बताया गया कि जिलावार रिक्तियों की सूची जो कि 21 जिलों के लिए यहाँ पे सूची प्रोवाइड किया गया है, जो कि बिहार के किसी भी डिस्ट्रिक्ट से है तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। और इसमें एक चीज़ और बताया गया है कि आप लोगों को यहाँ पे कोई भत्ता इसमें नहीं दिया जाएगा, यानी कोई जो फिक्स्ड वेतन होता है वो आपको नहीं दिया जाएगा। इसमें हाँ बीस हज़ार रुपया दिया जाएगा, जिसमें बताया गया कि 50% आवेदन के आवेदन का बैंक ऋण स्वीकृत किए जाने पर दस हज़ार दिया जाएगा और 50 परसेंट जो दस हज़ार है वो आपको भुगतान उद्योग को जीएसटी वगैरह के लिए आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। इसके लिए जो आवेदन होगा बीस एक दो हज़ार बाईस तक आप लोग कर सकते हैं, जिसके लिए यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ऑफिशियल वेबसाइट जो कि गवर्नमेंट की है H T T P slash horticulture dot Bihar dot G O V dot in पर आवेदन कर सकते हैं, जिसके लिए मैंने आपको पहले बता दिया कि बीस एक दो हज़ार बाईस तक आप सभी लोग आवेदन कर सकते हैं। तो आशा है ये सभी जानकारी आपको बेहद पसंद आए होंगे। और आपको एक चीज़ और बता दें तो इसमें जो क्वालिफिकेशन के अंतर्गत बताया गया है वो सारी जानकारी यहाँ पे बताया गया है, लेकिन फ़ी के बारे में भी काफ़ी लोगों का कमेंट था कि इसमें फ़ी जो है कितना लगने वाला है। तो यहाँ पे देखिए फ़ी का कोई ऑप्शन नहीं है, तो मैं अपने मन से अगर बता दूं कि इतना लगेगा तो ये गलत बात है, क्योंकि आप सभी लोग इसके बारे में देख सकते हैं कि इसमें फ़ी कितना लगेगा, क्योंकि इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे भी ये चीज़ नहीं क्लियर किया गया है। तो मेरे हिसाब से यहाँ आपको फ़ी नहीं लगने वाला है, जो कि मेरे हिसाब से मैं जो एक्सपीरियंस कर रहा हूँ वो चीज़ आपको बता रहा हूँ। अगर हो सकता है इसमें लग भी सकता है, ये मैं क्लियर नहीं बता सकता कि इसमें फ़ी लगता है या नहीं, क्योंकि यहाँ पे जो भी जानकारी मेरे पास अवेलेबल होती है वो जानकारी आप सभी लोगों के साथ शेयर करता हूँ। तो आशा करते हैं ये सभी जानकारी आपको बेहद पसंद आए होंगे। हम मिलते हैं इस तरह के एक और नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बने रहे हमारे साथ।